नाइन्थ ख्लास माथेमेटिक्स इसकी टोटल सिक्स एक्सेसाइज़ है वन टू सिक्स एक्सेसाइज वन पॉइंट वन वन पॉइंट टू वन पॉइंट थ्री एंट वन पॉइंट फॉर का अप्लोड पहले ही हो चुका है आज की वीडियो में वन पॉइंट सिक्स का अप्लोड इन प्रोसेस है अव्य वीन पॉइंट आ पॉइंट ग्सawareं नवा अप्लोड प्रोस प्रोस से विइंट थूइंट अप्रोन प्रब cannabis है अप्रिण बहुए 5 rण प्रूट मत्रस्स इस पॉस्यवल पूसोल फॉल्विंग लिनियर बल्कि फॉल्विंग शिस्टम लॉफ था इधरी डिक्रिक्टों शिस्टम और लिनियर इक्वियन्स वाइब दो मेथल हैं दो मैथल से इसको अपने सॉब करना है पर दो गैटिक्स इंवर्जिन मेथद फ्रीक द्राम स्वार थे क्रेमर रूल 4x प्रेस्ट हुए is equal to 8 3x minus y is equal to minus 1 4, 2, 3 minus 1 यह मैंने इसको matrix form में change कर दिया उसके बाद x और y इसमें जोंगे variable हैं इनको भी मैंने change कर दिया और next अब बस 8 and minus 1 यह constant है constant का मैंने रहदा से एक matrix दे दिया अब इनका मैंने नेमिंग करता हूँ यह A matrix है यह x matrix कहाएगा और यह b matrix होगा अब आपने determinant find करना होता है जो कि सबसे पहला काम है A determinant is equal to four multiply minus one यह determinant का मैं पहली exercise में प्रैक्टिस करवा चुक हूँ है इसलिए इसका मैं ज्यादा आपको explanation नहीं दे रहा हूँ इसलिए प्रैक्टिस क्या इसलिए भी तो इसलिए प्रैक्टिस करना फूप्रैक्टिस का फर्थर एड जोएंट ए इन टू बी अपॉन एट टर्मिनेंट यह फार्मूला है अब यहां पे आपने वैल्यू सब्सक्राइब करने हैं यह मानिस वन और फॉर यह जो प्रैमरी डाइगनल होते हैं मैट्रिक्स के वाक्स में प्रेसर्स को चेंज करते हैं और जो सेकेंडरी डाइगनल हैं उनके साइन चेंज कर दोते हैं यह मैंने दोनों का साइन चेंज पिर दिया और साथ में आपका एड और मानिस वन जो के बी मैट्रिक सेअसका मल्टीक्रेशन होगा और नचिस जो के नर वान और्ण टैंज की दिटर्मिन था उसको मैंने लिख दिया यह सकेलर मल्डिपिशन हो जाएगी नवज ईमएटर इस इकल टू मश रप् प्लस टू मानिस एट दू का अनसर मानिस 6 है गा और मानिस 3 इंटो 8 मानिस 24 और मानिस 1 और मानिस 4 मानिस 24 और मानिस फूर का आंसर हमें मिलेगा मानिस ट्विंटी एट अब यह इन्वर्स इस इकुल टू मानिस वान अपॉन टैन के साथ जब स्केलर मुल्टिपिकेशन करेंगे तो यह आजागा आंसर पॉस्टिव में थरी उपॉन फाइब और यहां आजागा आपको बस फूर्टीन उपॉन फाइब अब यहां भी एक स्टेप आड़ करते होते हैं ए इन्वर्स इस इकुल टू एक्स और एक्स इस इकुल टू एक्स वाई कीकल है अभी आपको बस आजागा एक्स वाई यह थरी उपॉन फाइब और फॉर्टीन उपॉन फाइब एक्स का वैल्यू आपको थरी उपॉन फाइब मिल गया और वाई का फॉर्टीन उपॉन फाइब यह हमने एक मैथड से जो के इसका स्लूशन कर लिया और भी इसका वाई क्रेमर रूल और उसका स्लूशन बाकी है अब कैमर रूल से इसको सौल करें 4x प्लस 2y इस एकल तो 8 दें 3x-y इस एकल तो मानस वन मैट्रिक सी फॉर्म में लिखने इसको फोर तो थी एंड मानस वन दें एक्स वाई और एट दें मानस वन यह आपके बास है यह मैट्रिक्स है यह डिर्मिन्ट का आंसर आप नकाल चुकी है जो कि मानस टन है अभी हमने यहां फाइंड करना है एक्स एक्स के लिए 4 3 को आप रेप्लेस करेंगे 8 और मानस वन के साथ और 2 और मानस वन इतनी जगा पर ही रहता है इसी तरह एवाई एक फॉर्म बराते हैं एक मैट्रिक्स हम लिखते हैं इसमें 4 और 3 जो है वो इसी तरह रहेगा 2 और मानस वन भी है यह प्लेस हो जाएगा 8 और मानस वन के साथ इसके बाद हमने नकालना है एक्स डिटर्मिनेंट एक्स डिटर्मिनेंट आपको पास आजेगा 8 इन 2 मानस वन और मानस 2 इन 2 मानस वन एक्स डिटर्मिनेंट आपको पास आजेगा जी मानस 8 प्लस 2 यह आपको मिल जाएगा मानस 6 और इसी तरह जो एक्स डिटर्मिनेंट है वो आपको मिल जाएगा 4 इन 2 मानस 1 मानस 4 तैन मानस का साइन होता है 8 3 जाट 24 यह आपको पास मिल जाएगा मानस 28 एक्स डिटर्मिनेंट और एक्स डिटर्मिनेंट और एक्स डिटर्मिनेंट दोनों आप फाइन कर चुके हैं अभी एक्स के लिए फार्मूला फाइन करने के लिए फार्मूला आपको पास होता है एक X determinant upon A determinant और Y find करने का लिए फामुला दा है A Y determinant upon A determinant, X is equal to, अब जो A X determinant अब माने 6 है और A A Y determinant माने 10, और Y is equal to, A Y determinant माने 28 है अपन A determinant माने 10, X is equal to 3.5, और Y is equal to 14.5, पैंसरेशन के बाद ये दोनों अंसर हमें मिल गए, और दोनों अंसर हमारे टैली कर रहे हैं, इसलिए ये, ये, आंसर ठीक है, आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना है, मेरे वीडियो को लाइक करना है, मेरे वीडियो का शेरिंग करना है, और अगर आपको मेरी ऑनलाइन टीचिंग सरफ सरफ रकॉरर हूँ, तो माइसल नंबर इस 032158382264, थैंक यू अरी मच्छ, झाल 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 झाल झाल